Hello everyone, welcome to the study concept. Computer GK की एमसीक्यू सीरीज में आपका फिर से स्वागत है और इसका ये तेईसवां वीडियो है जिसमें कि लगातार मैं Computer GK से जुड़े हुए वो सारे क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ जो कि एग्जाम्स में इंपॉर्टेंट होते हैं और वो एग्जाम है यूपीएससी, mppsc, आरबीआई, बैंक पीओ और अन्य सभी एग्जाम्स जहाँ पे कि Computer GK इंपॉर्टेंट है और उसके पाँच से लेके सात और बल्कि दस क्वेश्चन तक एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो वो सारे विद्यार्थी जो कि इन सभी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं लगातार मेरी इस सीरीज से जुड़े रहें और हर वीडियो को लगातार देखें, क्योंकि ये बेसिक से, ठीक है ना, from the basic concept of the computer से लेके, ठीक है ना, हर लेवल का इसमें क्वेश्चंस मैंने कवर करने की कोशिश की है और ये सीरीज लगातार चल रही है। तो लगातार मेरी इस सीरीज से जुड़े रहें और वीडियो को अंत तक जरूर देखें और वीडियो को लाइक भी करें, साथ में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि अन्य वो सारे परीक्षार्थी जो कि मेरी इस पर्टिकुलर सीरीज से मिस कर रहे हैं तो वो भी लगातार जुड़े रहें और लगातार मेरी इस Computer GK की सीरीज को देख पाएँ। तो लगातार मेरी इस सीरीज से जुड़े रहने के लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए ऑल नोटिफिकेशन के साथ में। ऑल का जो रेडियो बटन है उसको सिलेक्ट करने के बाद सब्सक्राइब का बटन आपको क्लिक करना है, जिससे कि आपको सारे वीडियोस, सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे और सारे वीडियोस आप देख पाएंगे। तो चलिए शुरू करता हूँ ये ट्वेंटी थर्ड वीडियो, जिसमें कि अगले बीस से बाईस क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो वीडियो को अंत तक आप जरूर देखिएगा। ये आ गया पहला क्वेश्चन आपके सामने, किस सुविधा के होने पर अब कंप्यूटर के द्वारा न केवल टेक्स्ट बल्कि ध्वनि एवं चित्रों की प्रोसेसिंग भी संभव हो गई है। ऑप्शन आपके सामने है, internet, telephone, multi processing, multimedia या फिर स्कैनर। तो कौन सी फैसिलिटी है जिसके साथ में अपन ये सारे कार्य कर सकते हैं, मतलब कि टेक्स्ट भी कर सकते हैं, ध्वनि भी कर सकते हैं, यानी कि साउंड, साउंड के साथ में पिक्चर्स को भी अपन साथ में मिक्स कर सकते हैं। तो वो कौन सी फैसिलिटी है? तो वो है मल्टीमीडिया। मल्टीमीडिया के थ्रू ये सारी फैसिलिटी एक साथ मिक्स करके अपन प्रोसेस कर सकते हैं। अगला प्रश्न आ गया, यूपीएस का पूरा नाम क्या है, मतलब what is the full form of the UPS? Uninterrupted power supply, upper pass system, unpower system, उपरोक्त सभी या फिर इनमें से कोई भी विकल्प सही नहीं है। तो इसका जो ऑप्शन है वो है अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई, ये इसका सही आंसर होगा। ठीक है, अगला प्रश्न आ गया, बायोस का फुल फॉर्म पूछा है इसमें। बायोस का अर्थ क्या है? Basic input output system, basic input outstanding, basic information out system, उपयुक्त सभी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही विकल्प है वो कौन सा है? तो ए वाला इसका बिल्कुल सही विकल्प होगा, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम कहते हैं बायोस को। B for basic, I for input, O for output, S for system. ठीक है, अगला प्रश्न आ गया, ब्लू रे है एक, क्या है ब्लू रे? स्टोरेज डिवाइस, एक सॉफ्टवेयर, एक वायरस प्रोग्राम, एक सर्च इंजन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही विकल्प है वो है एक स्टोरेज डिवाइस का नाम है ब्लू रे। ओके, अगला प्रश्न आ गया पांचवा, डीपीआई का फुल फॉर्म पूछा है। डीपीआई का अर्थ क्या है? Dot per inch, desk print input, dot port in या फिर डॉट इनपोर्ट, इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा विकल्प सही है इसका? तो इसका A, dot per inch is the correct answer. और ये प्रिंटर के लिए उपयोग होता है। प्रिंटर में जो प्रिंटिंग इफेक्ट आते हैं वो उसको डीपीआई में कैलकुलेट किया जाता है। तो डीपीआई मतलब डॉट पर इंच, ठीक है। तो ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न आ गया, पीपीएम संबंधित है किस चीज से? डॉट मैट्रिक्स से, लेजर प्रिंटर से, इंकजेट प्रिंटर से, स्कैनर से या इनमें से कोई नहीं। तो what is the full form of PPM और किससे संबंधित है? ये प्रिंटर से संबंधित है, ठीक है ना। तो इसमें सारे प्रिंटर दिए हुए हैं और स्कैनर भी दिया हुआ है। तो इसमें से जो ऑप्शन होगा वो इनमें से कोई नहीं होगा। और पीपीएम का मतलब होता है पेज पर मिनट, ठीक है ना। जो प्रिंटिंग में होता है एक मिनट में वो कितने पेजेस निकालने वाला है, तो यानी कि पेजेस पर मिनट, ठीक है ना। ये इसका फुल फॉर्म होता है पीपीएम, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, असेंबली भाषा को मशीन भाषा में जो ट्रांसलेट करता है उसको क्या कहते हैं? असेंबलर, कंपाइलर, इंटरप्रेटर, लिंकर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही विकल्प है वो है असेंबलर। जो असेंबली भाषा से मशीन भाषा में कन्वर्ट करता है किसी भी लैंग्वेज को, हाई लेवल लैंग्वेज को, तो उसको असेंबलर कहते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, कंप्यूटर प्रिंटर किस प्रकार की डिवाइस है? Input device, output device, software, storage या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही विकल्प क्या है? तो इसका सही विकल्प है आउटपुट डिवाइस, ठीक है ना। कंप्यूटर का जो प्रिंटर है वो एक आउटपुट डिवाइस कहलाता है। अगला प्रश्न आ गया, किसी विशिष्ट कार्य करने के लिए कौन सी कुंजी के साथ में कॉम्बिनेशन में प्रयुक्त की जाती है? तो इसका जो सही आंसर है वो कौन सा है? Function, space bar, arrow, control key या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही विकल्प है वो है कंट्रोल। कंट्रोल एक विशेष प्रकार की की होती है जिसका साथ में कॉम्बिनेशन, ठीक है ना, कॉम्बिनेशन के साथ में ये प्रयुक्त की जाती है, ठीक है ना, कंट्रोल की। आगे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, Unacademy आपके लिए लाया है Unacademy Summit 2.0 in association with the Hindu group. इस समिट में बहुत सी ऐसी हस्तियां हैं जो आपको गाइड करेंगी आईएएस एग्जाम्स क्रैक करने में, जैसे कि Kailash Satyarthi, Nobel Prize laureate, Deepak Gupta, former chairman of UPSC, Jayesh Ranjan, principal secretary INC and IT Telangana government, Durga Shakti deputy secretary, doctor Ajit Ranade chief economist Aditya Birla group, Farhan Roshan Periya senior Anchor public broadcaster Parveen Kaswan, IFS officer और साथ में उपस्थित रहेंगे Unacademy के बेस्ट एजुकेटर्स जो कि आपको Unacademy पर पढ़ाते हैं। जो भी बच्चे सिविल सर्विसेज की एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनको यह समिट जो दो दिन का है जरूर अटेंड करना चाहिए। यह समिट से आपको काफ़ी फायदे मिलेंगे, जैसे कि आपको ट्रिक बताए जाएंगे एग्जाम क्रैक करने के लिए। जिन्होंने एग्जाम पहले निकाला है वो आपके एग्जाम से जुड़े हुए हर सवाल का जवाब देंगे। आपको रैंकर्स की तैयारी करने में आपको तरीके बताए जाएंगे। आईएएस ऑफिसर की ज़िंदगी को और गहराई से जानने का आपको मौका मिलेगा और भी बहुत कुछ आपको मिलने वाला है। इस दो दिन की इवेंट में क्या-क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूं। सत्तर प्रतिशत वक्ता, बीस टॉक एंड डिस्कशन सेशन, बत्तीस हैंड्स ऑन वर्कशॉप। और इस समिट के लिए आपको कहीं भी नहीं जाना है, यह पूरा समिट ऑनलाइन होगा। आपके मन में कई सवाल होंगे, जैसे इसकी रजिस्ट्रेशन की फीस क्या रहेगी, तो मैं आपको बता देता हूं, इसकी रजिस्ट्रेशन की फीस नहीं है, बस आपको एडवांस में रजिस्टर जरूर करना है। क्या मैं सारे सेशन अटेंड कर सकता हूं? हाँ बिल्कुल, आप सारे सेशन अटेंड कर सकते हैं, बट कुछ सेशन पैरेलली भी चलेंगे। इसमें कौन-कौन पार्टिसिपेट कर सकते हैं? तो ये समिट सबके लिए खुला है। क्या कोई स्पेशल सेशन हमारे लिए, हमारे सवालों के लिए भी खुला है? जी हाँ, आपके सवालों के लिए भी महत्व दिया जाएगा और स्पीकर द्वारा सेशन के अंत में आपके सवालों के जवाब दिए जाएंगे। इस सेशन के लिए हम रजिस्टर कैसे करें? तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक दी हुई है, वहां से आप क्लिक करके इस पूरे समिट के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। तो आज ही रजिस्टर कीजिए और जब रजिस्टर करें तो मेरा कोड लगाना मत भूलिएगा। मेरा कोड है HARDYALKUSHWAHA, जो कि कैपिटल लेटर में नीचे लिखा हुआ है। अगला प्रश्न आ गया, एक प्रकार के सस्ते कैमरे होते हैं जो कंप्यूटर में लगे रहते हैं और इनका जो उपयोग है वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, वीडियो चैटिंग और लाइव वेब ब्रॉडकास्टिंग में इसका उपयोग होता है, के लिए होता है। तो इसमें से वो कौन सा ऑप्शन है? Web cams, web pics, web browser caps, browser pics या इनमें से कोई नहीं। तो वो क्या कहलाते हैं? तो उसको कहते हैं वेब कैम्स, ठीक है ना, वेब कैम्स कहलाते हैं वो। This is the correct answer, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया, कौन सी सेवा इंटरनेट प्रयोक्ताओं के एक समूह को किसी सामान्य विषय के लिए पर अपने विचारों को आदान प्रदान करने की सुविधा देती है? टेलनेट, यूजनेट, निकनेट, मिलनेट या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही ऑप्शन है, सही विकल्प है वो कौन सा है? तो इसका सही विकल्प है यूजनेट। जो यूजनेट होती है वो आपको, ठीक है ना, अपने सामान्य विषय पर अपने विचार यानी कि एक दूसरे के साथ में कम्युनिकेट करने की ये सुविधा प्रदान करती है यूजनेट। ओके, अगला प्रश्न आ गया, इंफॉर्मेशन इनपुट के लिए आप कीबोर्ड या माउस का उपयोग करते हैं तो वो क्या कहलाता है? Output device, input device, storage device, processing device या इनमें से कोई नहीं। तो वो कहलाता है इनपुट डिवाइस, ठीक है ना। किसी भी इंफॉर्मेशन को अगर इनपुट किया जाता है तो वो इनपुट डिवाइस के थ्रू ही इनपुट किया जाता है। और इनपुट डिवाइस कौन कौन सी हैं? एक तो है कीबोर्ड और एक है माउस, एक है लाइट माउस, एक है लाइट पेन, ठीक है ना, जिससे कि मैं लिख रहा हूँ ये लाइट पेन कहलाता है, और जॉयस्टिक बटन, जॉयस्टिक की जो होती है वो भी एक इनपुट डिवाइस कहलाती है, ठीक है। कीबोर्ड जो कि मैं सामने कंप्यूटर पे होता है, तो ये सारे इनपुट डिवाइस कहलाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आ गया है, कंप्यूटर सिस्टम की फंक्शनैलिटी बढ़ाने के लिए उसके साथ जुड़ने वाली इक्विपमेंट जो डेजिग्नेट वाला जो टर्म होता है वो क्या कहलाता है? Digital device, system and on, disk pack या पेरिफेरल डिवाइस या इनमें से कोई नहीं। तो बताइए वो कौन सा फंक्शन टर्म्स है जो जिसका उपयोग करते हैं? तो वो जो टर्म्स है वो है पेरिफेरल डिवाइस। जो पेरिफेरल डिवाइस होती हैं जिनको अलग से इक्विपमेंट जोड़ने के लिए एक टर्म का उपयोग होता है, वो उसको कहते हैं पेरिफेरल डिवाइसेस, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया, ईमेल खाते में स्टोरेज एरिया होता है उसे अक्सर क्या कहते हैं? अटैचमेंट, हाइपरलिंक, इंफॉर्मेशन, प्रेजेंटेशन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही विकल्प है वो क्या है? ईमेल खाते में स्टोरेज एरिया, ठीक है ना, स्टोरेज एरिया होता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं इंफॉर्मेशन स्टोरेज करने वाला एरिया कहलाता है वो, ठीक है ना, जो कि इंफॉर्मेशन स्टोर करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आ गया पंद्रहवां, लोग समझ सकें और प्रयोग कर सकें ऐसे फॉर्मेट में प्रेजेंटेड डाटा क्या हो जाता है? प्रोसेस्ड, ग्राफ, इंफॉर्मेशन, प्रेजेंटेशन या इनमें से कोई नहीं। तो वो जो डेटा होता है वो सारा इंफॉर्मेशन कहलाता है, यानी कि किसी भी इंफॉर्मेशन को अपन एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में प्रेजेंट करते हैं तो वो इंफॉर्मेशन कहलाती है, ठीक है। तो this is the correct answer. अगला प्रश्न आ गया, कंप्यूटर प्रोग्राम का एक सेट है जो कंप्यूटर को स्वयं को मॉनिटर करने और अधिक दक्षता से कार्य करने में सहायता करता है। एक प्रोग्राम सेट उसको क्या कहते हैं? Windows, system software, DBS, DBMS या फिर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही विकल्प है वो कौन सा है? तो इसका सही विकल्प है सिस्टम सॉफ्टवेयर। सिस्टम जो सॉफ्टवेयर होते हैं, ठीक है ना, वो एक प्रकार का सेट होता है जो कि मॉनिटर करने और अधिक दक्षता से कार्य करने में उसकी सहायता करता है। सिस्टम के अंदर के जो सॉफ्टवेयर होते हैं that is called the system software, ठीक है ना। और उसके ऊपर की लेयर जो होती है जो उसके ऊपर स्टोर किए जाते हैं वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न आ गया, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस क्या है? ये एक शेयरवेयर है, पब्लिक डोमेन सॉफ्टवेयर है, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, या एक वर्टिकल मार्केट एप्लीकेशन, या फिर एक एप्लीकेशन स्वीट है। तो इसका जो सही विकल्प है वो है एक एप्लीकेशन स्वीट है जो कि माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा तैयार किया गया है। माइक्रोसॉफ्ट का एक ऑफिस सेट है जिसमें कि एमएस ऑफिस में क्या-क्या आता है, एमएस वर्ड आता है, एमएस एक्सेल आता है <clears throat> और एमएस पावर पॉइंट, पावर पॉइंट आता है प्रेजेंटेशन के लिए, और क्या आता है, एमएस एक्सेस आता है। ठीक है ना। तो ये पूरा का पूरा एक पावर सेट होता है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का, जिसमें कि ऑफिस के वो सारे काम अपन कर सकते हैं। ठीक है ना। तो this is the correct answer. अगला प्रश्न आ गया, लैन जिसको बोलते हैं लोकल एरिया नेटवर्क से जुड़े कंप्यूटर क्या कहलाते हैं? तेज चल सकते हैं, ऑनलाइन जा सकते हैं, इंफॉर्मेशन या पेरिफेरल उपकरण को शेयर कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही विकल्प क्या है? तो इसका सही विकल्प है इंफॉर्मेशन या फिर पेरिफेरल जो भी उपकरण उसके साथ में कनेक्ट होते हैं उनको हम शेयर कर सकते हैं, जो कि लैन के द्वारा कनेक्ट होते हैं। One computer to another computer, another computer to another computer. और इससे जितने भी डिवाइस, जैसे कि एक प्रिंटर जुड़ा हुआ है, ठीक है ना, या फिर एक स्कैनर जुड़ा हुआ है इस कंप्यूटर से, ठीक है ना, और इसी से एक स्कैनर जुड़ा हुआ है। तो ये पूरे के पूरे जो डिवाइसेस होती हैं ये हर कंप्यूटर इसका उपयोग कर सकता है। ठीक है, ये जरूर ध्यान रखना, that is called the local area network, जो कि एक पर्टिकुलर जो डिवाइसेस होती हैं उसको शेयर कोई भी कंप्यूटर कर सकता है जो कि लैन में कनेक्ट होता है। अगला प्रश्न आ गया, आपके कंप्यूटर में निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी को दर्शाता है? रैम, डीएसएल, यूएसबी, लैन या फिर सीपीयू। तो इसका जो सही विकल्प है वो है रैम। ठीक है ना, रैम मेमोरी को वो शो करता है। ठीक है ना, रैम मतलब रैंडम एक्सेस मेमोरी, जिसमें कि अपन वॉलेटाइल मेमोरी होती है, कोई भी डेटा कोई भी प्रोग्राम सबसे पहले इसमें स्टोर होता है, देन उसके बाद में वो एग्जीक्यूट होता है। ठीक है ना, जैसे ही अपन उस प्रोग्राम को बंद करते हैं या उस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को बंद करते हैं तो वो रैम है वो फ्री हो जाती है, इसलिए उसको वॉलेटाइल मेमोरी होती है, कभी बढ़ती है कभी कम होती है। जितनी स्पेस होती है उस स्पेस में से पर्टिकुलर मेमोरी को वो स्टोर करके वहां से प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करता है, इसलिए इसको रैंडम एक्सेस मेमोरी कहते हैं। कभी भी वो एक्सेस करता है और इसको वॉलेटाइल मेमोरी भी कहा जाता है। अगला प्रश्न आ गया, मदरबोर्ड के कंपोनेंट के बीच इंफॉर्मेशन खालिस्तान के माध्यम से ट्रेवल करता है। ठीक है ना, जो इन्फॉर्मेशन है कैसे ट्रेवल करती है? Flash memory, CMOS, waves, bases या फिर पेरिफेरल। तो इसका जो सही आंसर है वो है वेव्स के माध्यम से कंपोनेंट के थ्रू ये पूरा का पूरा जो इन्फॉर्मेशन है वो ट्रेवल करती है, ठीक है ना। This is the correct answer. अगला प्रश्न आ गया इक्कीसवां और इस कंप्यूटर जीके की वीडियो का आखिरी प्रश्न, वन एम बी एक मेगाबाइट लगभग के समान है किसके लिए? Hundred, one thousand bits, thousand bytes, one million bytes, one million bits या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही विकल्प है वो कौन सा है? तो इसका सही विकल्प है इनमें से कोई भी नहीं है, ठीक है ना। जो वन एम बी है, ठीक है ना, वो कितना होता है वन एम बी बराबर? देखिए पहले तो जो एट बिट का वन बाइट होता है, ये मैं आपको पहले बता चुका हूं, ठीक है ना। और कितने टेन ट्वेंटी फोर बाइट का, ठीक है ना, क्या होता है वन मेगाबाइट होता है, ठीक है ना। तो ये क्या पूछा है वन मेगाबाइट, ठीक है ना। तो कितने टेन ट्वेंटी फोर बाइट्स का वन मेगाबाइट कहलाता है, तो ठीक है। तो this is the correct answer, ठीक है। टेन ट्वेंटी फोर बाइट्स का one megabyte, M one M B जो होता है वो कितने उसका होता है, सॉरी एक बीच में और आता है इसके बीच में, ठीक है ना। टेन ट्वेंटी फोर बाइट का वन के बी होता है, थोड़ा सा इसको करेक्ट करना है अपने को, वन किलो बाइट कहलाता है ये वन के बी, और ten twenty four K B equal to one M B, ठीक है ना। ये होता है one M B, ten twenty four K B equal to one M B होता है, और ten twenty four M B equal to क्या होता है वन जी बी होता है, ठीक है। और ten twenty four G B equal to one T B होता है, terabyte, gigabyte, terabyte, megabyte, kilobyte और बाइट। क्लियर हो गया? तो ये सही पूरा कैलकुलेशन है, इसको याद रखिएगा। तो ये थे टोटल 21 क्वेश्चन जो कि कंप्यूटर जीके पर आधारित मैंने आपके सामने रखे। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, साथ में वीडियो को लाइक भी करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे कि अन्य सारे परीक्षार्थी कंप्यूटर जीके की सीरीज से जुड़ सकें और ज़्यादा से ज़्यादा मेरी इस वीडियोस को देख पाएँ और अपने कंप्यूटर जीके का ज्ञान ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ा पाएँ। लगातार सीरीज से जुड़े रहने के लिए मेरा चैनल स्टडी कॉन्सेप्ट सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में। ऑल का रेडियो बटन क्लिक करना है, देन उसके बाद में आपको सब्सक्राइब का बटन क्लिक करना है, जिससे कि आपको सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलेंगे। तो इसी के साथ मैं अपना ये वीडियो यहीं समाप्त करता हूँ। अगला वीडियो फिर लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा कंप्यूटर जीके का। तब तक जय हिंद, जय भारत।